यहीं आखरी, मेरी आंखे न अल्ट्रा साउंड की तरह है, इतने खुश क्यों लग रही हो तुम? अब मैं तुम्हें क्या बताओ तुवाल, आज की सारी अकबारों में खबर चप गई है, मेरे और मुराद के बारे में लिखा हुआ है, मेरे और मुराद के पैचप के बारे में चपा है अच्छ, और तुम्हें इसका पता भी नहीं है, यही तुम्हारा सप्राइज था हाँ तुआल जब मैं सुबह उठी तो बिलकुल शौक हो गई हाँ जरूर दिदेम अब मैं कैसे कहूँ तुम्हारा मुराद के साथ कोई रिष्टा नहीं है वो एक फेप न्यूज थी ऐसे हे खुश मत हो तुआल मुझे अच्छी तरह पता है ये न्यूज सच नहीं है पर मैं उसे सच करके रहूँगी तुम देख लेना हलो मिस दिदेम बोल रही है हरी हयाट बोलो न क्या आप यहाँ ओफिस बिल्डिंग में है मुराद सर आपसे मिलना चाहते है इसलिए मैंने कॉल किया था मैं भी उससे मिलना चाहती हूँ मैं यही हूँ हनी मैं अभी आती हूँ तुआल देखा ना मुराद मुझे मिस कर रहा है इसलिए बुलाया है अब तो मुझे देखे मेना रही नहीं सकता इसलिए अब मुझे जाना होगा वो इंतजार कर रहा है निकले जाओ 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 पता है तुम्हें यकीन नहीं होगा अभी क्या हुआ मुराद का कॉल आया था और उसमें मुझसे अपनी गर्फरेंड को फोन करवाया मन तो करता है कि हाथ में जो भी आया उससे पकड़के उनका खूट कर डालू जिसे मत करो हयाथ करियर के बारे में सोचो सालिए डेट भी नजदीक है जरा हिम्मत से काम लो तुम देखो हयाथ जो भी हो जाये तुम्हें शान रहना है तुम बस अपने काम पर ध्यान दो और ये बात मत बूलो कि वो सिर्फ तुम्हारा बॉस है चलो अब मेरे साथ बोलो वो सिर्फ मेरा बॉस है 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 अच्छा सुनो मैं फोन रख रही हूँ मेरे बॉस की गर्लफरेंड जो यहां आ रही है है याद मेरी प्यारी दोस्त मैंने पूछा नहीं कैसी हो तुम बहुत खुश हूँ दुखी होने की कोई वजा ही नहीं है आज तो मैं कुछ जादा ही खुश हूँ कैसे हो सकता है सबसे ज़्यादा खुश तो मैं ही हूँ और वो क्यों चलो मैं शौट में बताती हूँ मेरी बर्दे पटी कमाल रही मुझे बहुत दुख हुआ क्योंकि तुम जंदी चली गई थी तुम्हारे जाने के बाद मैं और मुराद काफी देर तर हाई डालेंग मैंने सुना तुम कुछ से मिलना चाहते हो तुमने आज का अख़बार नहीं देखा देखा मैंने तो फिर इतने खुश क्यों हूँ अच्छा ये बताओ ये ख़बर तुम नहीं छपवाई है था न मैंने नहीं एक्चली मैं बहुत नर्वस फिल कर रही थी इसलिए मैंने दवाई खा ली शायद उसी की वज़े से एक्चली मुझे एक पुराना रिलेशन्शिप यादा आ गया था इसलिए मैं ओ ओके देखो अब सॉरी अब मैं मैं पूरा वीकेंड दादी जान को मनाने की कोशिश कर रहा था इसलिए अब मैं भी मेरे फैमिली में भी सेम इशूस चल रहे हैं डूंट वरी इसके बीचे कौनर में धूल निकालूंगा एतना तो मैं जानता हूं कि यह मेरे स्टाफ का काम नहीं हो सकता कहिए तो नहीं कि तुम्हारे दोस्तों में से किसे एक ने किया हो बिल्कुल नहीं मेरे दोस्त ऐसा बिल्कुल नहीं कर सकते मुझे पूरा यकीन है शायद ना हूँ, मैं तुम्हारे और तुम्हारे दोस्तों के बीच में नहीं आना चाहता पार, तुम्हें मेरी मदद करनी होगी और इनसे पूछना होगा अच्छा, मैं उनसे पूछ लूँगी, मुझे एक ज़रूरी कॉल आ रहा है, मुझे इसे अभी आज़र करना पड़ेगा, फिर मिलते हैं बाबाए हलो, क्या तुम पहुँच गए हो? हाँ, मैं साथे बिल्लिंग में हूँ, आपने कहा था कि एक बड़ कॉल तो हूँ, वहाँ पर आके ओ, ग्रेट, मैं फोर्ट प्लोर पर हूँ, तुम जल्दी लेकर आ जाओ चाला, हानी, तुम इस सब शोरूम में ढून रहे हैं, तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? जल्दी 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 बहुत अच्छे, और सुनो, यह खुल उस कीवीन पर जाकर वहाँ पर देदें चल जाओ यह इस पर किसी सुना पेक्टस का नाम लिखा हुआ है तो मैं तुम्हें सुना पेक्टस दिखाए देता हूँ जी नहीं, लेकिन वो कहां मिल सकती हैं? मैं उनका असिस्टन्ट नहीं हूँ, इसलिए मुझी नहीं पता माफ कीजेगा सर तुम बिना पूछे मेरे क्याबिन में घुसा है और मेरा टाइम बेस किया और आप मुझसे माफी मांग रहे हूँ इन फूलों के साथ दफा हो जाओ सॉरी सुर दुबारा नहीं होगा है रुक जाओ रुको मैंने माइंड चेंज कर लिया है मेरे टेबल पर रख दो में को दोने देदुगा है अरे आंटी आप लोग यहां पर कुछ हुआ है क्या शान्त हो जाओ किसी को कुछ भी नहीं हुआ है हम तो यहां अच्छे काम से आए हम डॉक्टर से मिलना है मैं मिलवा देती हूँ प्यार का डॉक्टर, इश्क का डॉक्टर, मुझे यकीन है वही हयात को ठीक कर सकता है, वही ठीक करेगा उसे महामुरे के बारे में बटाओ, हाँ, महामुरे का भतीजा इसी हॉस्पिटल में डॉक्टर का काम करता है और हम इस बाद उसे डॉक्टर के तौर पर नहीं, दूले के तौर पर मिलने यहां आए हैं हम बहुत मैनट कर रहे हैं, जितने भी लड़के फाइनलिस्ट में हैं, उनकी इंटरव्यू ले रहे हैं ओ, कौन है वो, कौन से डॉक्टर, मतलब कौन से डेपार्टमेंट में काम करता है वो जनरल, उसने बटाय नहीं था उसका नाम क्या है? कादिर, डॉक्टर कादिर नाम है उसका यहां पर कादिर नाम का कोई डॉक्टर काम नहीं करता क्या कह रही हो महामुरे ने खुद बताया था उसका पुरा नाम क्या है ये देखो कोसे बताया था ईक्तर कादे कोसे नाम है मतलाnow आप अंकल कादे कोसे के बार में बात करी है वही तो है और तुम अपने जिजाची को अंकल बुलाओगी तुम भी ना, तुमे भी आंटी बुलाना पड़ेगा तुमे भी आंटी बुलाएंगे अब हम पर अंकल इसलिए क्योंकि वो 47 साल के है और वो इस हॉस्पिटर में कैटेकर है डॉक्टर नहीं उनके बस पाँच बच्चे हैं पिछले साली उनकी बीवी की तैथ हो गई सुमका डुक हुआ हाँ बहुत बुरा हुआ उनके साथ ऐसा किसी की साथ नहीं होना चाहिए शर्मानी चाहिए तुमें महमुली शर्मानी चाहिए तुम वो फल बेचने वाली औरत हो जो सड़ा हुआ एपल चुक्के से बाग में डाल देती है जाजा हो रहा है हाँ थोड़ा सा मराथ सा आपने मुझे बलाया हाँ सुना ये तुम्हारा लिया है ये किसकी तरफ से क्या पता तुम्हारा नाम इस पर लिखा हुआ है और इतने सारे रेड रोजेस हैं तो जाहिर सी बात है कि किसी खास नहीं तुम्हारा लिया इन्हें भेजा होगा तुम्हारे बाइफिर्ण नहीं पर मेरा तो कोई समझ नहीं आरा मैं समय क्यों इन्वाल्व हो रहा हूँ ये तुम्हारी लाइफ है अभी पता चल जाएगा कितनी अच्छी खुश हुआ रही है आप सही थे ये किसी आदमी नहीं भीजे शायद कोई गलत फह्मी हो गई होगी अगली बार मैं उसे बता दूँगी इसे मेरी टेबल पर ड्रॉप करें आपकी केबिन में नहीं नहीं तो आपको मेरी परसनल लाइफ में इन्वाल्व होना पड़ेगा और कुछ चाहिए साथ? नौ चाहिए से बाइए सुपり आपकी करी हो maria आपकी को कॉवांज़ से तो आपकी हो गपकी के बार दूए поддержी आपकी के अजाफ के अवो का हो